अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि Retail Trade और होलसेल trade दोनों में क्या difference है, या retailer और wholesaler दोनों में क्या difference है। दोनों के पॉइंट सेम ही है। फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट के अंदर आपको पता है कि retailer wholesaler से परचेज करता है और कंज्यूमर को सेल करता है, जबकि wholesaler मैन्युफैक्चरर से परचेज करता है और retailer को सेल करता है। सेकंड पॉइंट, जब retailer कंज्यूमर को प्रोडक्ट सेल करता है तो आगे प्रोडक्ट सेल नहीं होना होता, जबकि wholesaler जब retailer को सेल करता है तो ये आगे भी सेल करता है। मतलब retailer जब सेल करता है तो आगे सेल नहीं होता, wholesaler जब सेल करता है तो प्रोडक्ट आगे भी सेल होता है। थर्ड पॉइंट है कि retailer थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में प्रोडक्ट परचेज करता है, जबकि wholesaler काफी सारी क्वांटिटीज में प्रोडक्ट परचेज करता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ये काफी सारे प्रोडक्ट्स के अंदर Business करता है retailer. घर के आसपास की दुकानों पे देख लीजिए, काफी सारी आइटम्स आपको थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटीज में मिल जाएंगी, जबकि ये चार पांच आइटम्स में ही Business करते हैं। कौन? wholesaler. फिर ये देखा जाए तो एक ही जगह पर रहकर Business करते हैं, एक ही जगह पे आपको शॉप मिलेगी, जबकि wholesaler का Business बहुत बड़ा होता है, गोडाउन एक ही जगह बना हुआ है, ऑफिस एक ही जगह बना हुआ है, जबकि इसका काम पूरे शहर में, आसपास के गांवों में बहुत जगह पे चल रहा है। तो wholesaler का जो काम होता है वो लार्ज स्केल पे चल रहा होता है। फिर आगे है, ये वहां पर अपनी दुकानें या काम चलाते हैं जहां पर कंज्यूमर आसानी से आ जा सके, और ये वहां पर अपना काम शुरू करते हैं जहां पर ट्रक ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज बहुत इजीली अवेलेबल हो, जहां पर गुड्स को सप्लाई करना इसके लिए इजी हो। Retailer को कम कैपिटल की जरूरत होती है, इसको कैपिटल की रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है। इसका जो Business है ना वो टेन परसेंट तो उधार में जाता है, नाइंटी परसेंट कैश में जाता है, जबकि wholesaler को जब भी सेल करनी होती है ये नाइंटी परसेंट तो उधार बेचता है और टेन परसेंट ये कैश में सेल करता है। ये दोनों में difference है। फिर आगे बात आती है कि ये retailer मिडल मैन की लास्ट कड़ी है। यहां पे देखिए, यहां पर दो मिडल मैन है, जबकि ये लास्ट मिडल मैन है और जबकि ये फर्स्ट मिडल मैन है, कह सकते हैं। इसका कॉन्टैक्ट wholesaler के साथ होता है और इसका कॉन्टैक्ट किसके साथ होता है? इसका कॉन्टैक्ट मैन्युफैक्चरर के साथ होता है। ये कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए शॉप की डेकोरेशन पे ध्यान रखता है, गोडाउन्स बनाने की जरूरत नहीं होती, ये डेकोरेशन के ऊपर ध्यान नहीं देता, इसको गोडाउन्स की जरूरत बहुत ज्यादा होती है, स्पेस इसको ज्यादा चाहिए प्रोडक्ट को रखने के लिए। लास्ट पॉइंट है कि इसका अधिकतर जितना भी माल है दुकान पे ही रखा होता है, गोडाउन में थोड़ी बहुत चीजें ही रखी होती हैं, जबकि ये अधिकतर माल गोडाउन में रखता है और थोड़ी बहुत आइटम है जो सैंपल की फॉर्म में ऑफिस में या शॉप पे रखता होगा। तो ये था difference का टॉपिक कि wholesaler और retailer दोनों में क्या difference है।